हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग and thanks for watching my channel. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे DELTA CORP लिमिटेड के बारे में। और DELTA CORP के बारे में आप जब डिस्कस करते हैं और जिस तरीके का ट्रेंड फॉर्मेशन हो रहा है, यहाँ पे एक FRESH BREAKDOWN शुरू हुआ है। देखिए, यहाँ पे अगर आप चीज़ों को बिना किसी इमोशंस के देखेंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि ये दो आपके रेजिस्टेंस लेवल थे, ठीक है, एक 2010 का और एक 2014 का। और अगर आप करंट प्राइस देखते हैं और एकदम जो ताज़ा ताज़ा प्राइस जिस तरीके से मूव हुआ है उसको देखेंगे तो आप देखेंगे कि जो आपका पिछला रेजिस्टेंस था वो और करंट प्राइस जो है वो उन दोनों रेजिस्टेंस के नीचे अभी ट्रेड कर रहा है, जो कि 145 और 128, 145 एंड 128। अगर आप यहाँ पे एक सिंपल वर्ड में आप सेंटेंस में समझ लीजिए, अगर आपको लगता है ऊपर जाएगा तो फिर शेयर को 145 के ऊपर जाना पड़ेगा कम से कम, और उसके ऊपर टिकना पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं होता है, अगर DELTA CORP कंटिन्यूसली 145 और ख़ासकर 128 के नीचे ही चलते रहता है, तो अभी जो लेवल्स एक्टिव हुए हैं ना वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। और ये कहाँ तक जाता है ये तो अब शेयर डिसाइड करेगा, लेकिन इस तरीके के जो ब्रेकडाउन्स है वो कहीं से भी अच्छे नहीं होते, क्योंकि ये जो 128 के नीचे गया है ना, ये टेक्निकली इन तीन लेवल्स को एक्टिव करता है, ठीक है। इमीडिएट लेवल बेसिस पे आपका जो अगले दो बड़े सपोर्ट होंगे वो 54 और 48 के होंगे, और अगर इसके भी नीचे जाता है तो कहीं ना कहीं 39। तो अभी यहाँ, अभी यहाँ पे हो सकता है कि यहीं तक जाए। मान लीजिए कि यहाँ पे और भी छोटे-छोटे लेवल्स है, जैसे कि ये वाला लेवल, मैं छोटा सा लाइन खींचता हूँ, जैसे कि ये वाला लेवल है 128 के नीचे अगला एकदम इमीडिएट सपोर्ट कहाँ पे है, 95 का। लेकिन अगर आप ओवरऑल रेंज को देखते हैं ना, तो ये एक ओवरऑल रेंज है, मैं इसीलिए इस पूरे रेंज की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे जैसे कि ये FRESH BREAKDOWN हुआ है, नो डाउट यहाँ पे 95 जैसे और भी बीच-बीच में लेवल्स होंगे, 82 के हैं, उसके बाद 87 के हैं, या इवन यहाँ पे 115 के हैं। लेकिन इतना सारा करने से अच्छा है अगर आप चीज़ों को एकदम क्लियर तरीके से देखेंगी, देखेंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा कि ये जो रेंज है अभी ये एक्टिव हो गया है, और यहाँ से 48 और 39 ये थोड़ा सा एक्सटेंडेड है, लेकिन ओवरऑल ये जो रेंज है अभी ये एक्टिव है FRESH BREAKDOWN के साथ। और ये मैं लॉन्ग टर्म ट्रेंड की बात कर रहा हूँ, मंथली चार्ट की बात कर रहा हूँ। तो ऐसे ट्रेंड जब बनते हैं और ट्रेंड लॉन्ग टर्म ट्रेंड बनने में भी समय लगता है, बिगड़ने में भी, तो ये कुछ महीने लग सकते हैं इसको बनने में, और बिगड़ने में तो बिगड़ ही गया है, और इतनी जल्दी रिकवर होगा इसका इंडिकेशन प्राइस चार्ट में नहीं है। अगर एकदम बहुत बड़ा जंप आ जाता है और जैसे कि मैंने कहा 145, 146 के ऊपर सस्टेन करना शुरू कर देते हैं, तब वो दूसरी बात है, तब ये फिर से 2018 और 2022 के हाई तक जा सकता है।
लेकिन क्योंकि यहाँ पे ये दोनों ही नहीं हो रहा है इसीलिए, और ये FRESH BREAKDOWN है, इसीलिए ट्रेंड को पहले संभलने दीजिए, देखिए ये क्या हो रहा है, कहाँ तक हो रहा है, उसके बाद ही जो है आप अपना कोई डिसीजन लीजिएगा, क्योंकि ट्रेंड अभी पूरा का पूरा नेगेटिव टेरिटरी में चले गया है, या फिर आप बोल सकते हैं कि एक रेंज बाउंड पैटर्न में आ गया है। और मुसीबत की बात यह है कि शेयर अभी उस ट्रेंड के upper end of the range में है, lower end of the range पे नहीं, जिस जो कि बाइंग जोन कहलाया जा सकता है। So this is the end of the video, thanks for watching.